गर्मी में अगर आप भी कोल्टरिंग पीने के शोकिन है तो सावधान हो जाईए क्योंकि बाजार में कई जगह लोग एकस्पाइरी डेट की कोल्टरिंग भी बेच रहे हैं ऐसा ही एक मामला भी दरवार बे सामने आया जहां पर एक युवक को दुकानदार ने एकस्पाइरी डेट की कोल्टरिंग दे दी नाराज ग्राहा के एकस्पाइरी कोल्टरिंग की बाटल लेकर SDM कारेला पहुंचा और शिकायत की जड़ा देखें ये ख़वर गर्मी आते ही लोग जूस, कोल्टरिंग और अन्य पैपदार्थ लेना अधिक पसंद करते हैं ऐसे में अधिक संख्या में बाजार में पैपदार्थ उपलब्ध होते हैं लेकिन बाजार में अब एकस्पाइरी डेट की कोल्टरिंग भी मिल रही है बितरवार में दुकानदारों द्वरा एकस्पाइरी डेट की कोल्टरिंग बेचे जा रही है कोल्टरिंग की बरती हुई मांग को देखते हुए कोई दुकानदार एक से दो वर्ष पुरानी कोल्टरिंग भी लोगों को दे रहे है शीतल पेर की हो रही बिक्री को लेकर इस्थानी प्रशासन का कते ध्यान नहीं है जिसकी वज़र से एक दुकानदार ने बेधड़क होकर एक ग्रहक को एकस्पाइरी डेट की एक कोल्रिंग की बॉटल थमा दी मंगलवार को वार्ट कर मांग नो निवासी मनोश शिवास्ताओ ने अपने पास इस्थित एक दुकान से शीतल पेर थमसब की बॉटल दी खरीदी गई उक्त कोल्रिंग का पीने पर स्वात खराब आया तो मनोश ने कोल्रिंग की खाली हुई बॉटल पर उसके बनाने किती थी और एकस्पाइरी डेट देखी तो उसके होश उड़ गए क्योंकि उक्त बॉटल पिछले वर्ष एकस्पाइर हो चुकी थी एकस्पाइरी डेट निकल चुकी थी कोल्रिंग बिकरी में ऐसी अनियमत्ता उजागर होने पर ग्राहक मनोश रिवास्तो एकस्पाइरी डेट की दोनों कोल्रिंग की बॉटल लेकर SDM कालेले पहुँचा जहां उन्होंने SDM आश्मिनी कुमार रावत को इसकी जान करे दी और उनकी नाम एक आवेदंदे कर शिकायत की संभागी है इमरान खान की रिपोर्ट